महम्मद अली दग्रेट अली है क्यों गोल्डिन ग्लब चैंपिंशिप उन्होंने जीती थी गोल्ड मेडल जीता था 18 साल की उम्र में लेकिन कहानी सिर्फ यहीं तक नहीं है दग्रेटिस्ट अली वो क्यों कहलाते है वो आज खेल के किस्से में आपको रहान फजल बताएंग ग्रेटिस्ट उन्होंने इस नाम से अपनी आत्मकथा भी लिखी और क्या कैरिजमा था अली का सेल्फ कॉन्फिडेंस देखने वाला था उनका और जिस तरह से उनके मुक्के बात करते थे उसी तरह से उनकी जबान बात करती थी और टाइम मैगजीन ने उन्हें अपने कव कवर पर पांच बार रखा क्योंकि एक रेकॉर्ड है कि स्पोर्ट्समेन का टाइम मैगजीन में पांच बार कवर पर आना पूरे करियर में 56 जीत उन्होंने दर्शी 56 और पांच बार सिर्फ हारे वो मतलब 60 बार खेले तो 56 जीते और पांच बार हारे तो यह उपलम्थी कम लोगों को नहीं होती और इसके अलावा ओलम्पिक्स में रोम ओलम्पिक्स में उन्होंने गोल मेंडल जीता लाइट हेविवेट केटेगरी में बाद में फिर प्रोफेशनल बॉक्सर बन गए हेविवेट केटेगरी में तीन बार विश चैंपियन बने उनसे टाइटल है हेविवेट चैंपिंशिप का जो उन्हो सरसट की है और पूरे अमेरिका में लोगों को भरती किया जा रहा था उससमें वियतनाम वार हो रही थी और मुहमद अली से भी कहा गया कि वो अमेरिकी सेना में भरती हूं लेकिन मुहमद अली ने भरती होने से इंकार कर दिया बलकि अपनी आत्मकथा में वो पूरा उसका सी गए, कैम्प में जो लेटिनेंट था उसने उन से पूछा कि कैसियस कले क्या आप अमेरिक की सेना में भरती होना चाहते हैं, अली बिलकुत चुप रहे, उन्होंने दूसरी बार अली का नाम पोकारा, दूसरी बार भी अली चुप रहे, और फिर यूनिवर्सल मिलेटरी ट्र के सन सरसथ अली पच्छिस साल के थे और पीक πर थे अपने बॉक्सिंग करीयर के, अगले साड़े तीन साल तक उनसे boxing kitab चीना रहा और वो boxing नहीं कर पाये और सन सत्तर में जाकर ये फैसला बदला गया और अली दोबारा boxing की ring में उत्रे लेकिन उसके बाद वो ring में वापस आए रियान जी तो वो ring में वापस आए तो उसके कहानी बदी देखे साड़े तीन साल बाद आठ मार्च 1971 मेडिसन स्क्वार कारडन नियू यॉक का सबसे बड़ा स्टेडियम जो boxing का है और बहुत मशहूर है वहाँ पर ये मकाबला हुआ और दुनिया भर के celebrity अली कमबैक कर रहे थे जो फ्रेजियर चैंपियन थे उनको कर रहे थे फ्रैंक सिनात्रा वहां मौजूद थे मशहूर कायक बलके लाइफ मैकसीन ने उनको कांट्राक्ट दिया था तस्वीरे कीशने का नॉर्मन मेलर थे मशहूर साहितिकार वो भी नोर्स ले रहे थे क्योंकि वो किताब लखने वाले थे पूरा स्टेडियम खचा खच भरा हुआ था लेकिन अली रस्टी थे इतने सालों बाद आ रहे थे और जो फ्रेजियर ने उन्हें पॉइंट्स के आधार पर हराया तो अली की ये पहली हार थी प्रोफेशनल बॉक्सिंग में शुरू में करी-परी बराबर का मुकाबला था लेकिन बाद में अली को खासा पनिश्मेंट झेलना पड़ा इस मुकाबले तो इस तरह से जो फ्रेजियर वाल्ट चैंपियन बने और मौहमद अली को अपना वॉल्ट किताब पहली बार खोना पड़ा लेकिन उनका एक मुकाबला था पच्चेस साल के खिलाडी जॉर्ज के साथ जॉर्ज फॉर्में ये तो खेर बहुत ही मशहूर मुकाबला था इसके बाद अली ने अगले फ्रेजियर से हारने के बाद अगले 14 में से 13 मुकाबले जीते उन्होंने और के नॉटन से वो हारे लेकिन इस भी जो फ्रेजियर भी अपना खिताब हार चुके थे और जॉर्ज फॉर्में नए वर्ल्ड चैंपियन बन गए थे और सिर्फ 25 साल के थे और ये मुकाबला हुआ आफ्रिका में जायर किराधानी किंशासा में और अली कित्ते साल के थे अली 1975 में 33 साल के थे 32 साल अभी 33 साल उन्होंने पूरे नहीं किये थे 25 साल के जॉर्ज फॉर्मेंट और बड़ा दिल्चस्प वो मकाबला है इसका 10 मिलियन डॉलर्स यानि 5 मिलियन इनको मिलने थे और 5 मिलियन 50-50 लाग डॉलर इनको मिलने थे और 29 अक्तूबर को ये मुकाबला होना था और आपको यकीन नहीं होगा कि मुकाबला कितने बज़े शुरू हुआ आप दरा गेस करिए वैसे तो जो मुकाबले होते है वो आपके बतलब उसी टाइम से शुरू होने चाहिए जब लोग देखना चाहें ये मुकाबला शुरू हुआ सुबह तीन बच कर 45 मिनट पर बिल्कुल आपने सही चुना मैं दोहरा रहा हूं सुबह तीन बच कर 45 मिनट पर शुरू हुआ इसलिए ताकि अमरीका में बैठे दर्शक उसको सही टाइम पर उसको देख पाए और इसके बावजूद किंशासा का स्टेडियम खाचा खाच भरा हुआ था साथ हजार लोग वहां मौजूद थे इस मकाबले को देखने के लिए और जैसे ही अली खुसें हैं अली अली बोमाए बोमाए ये नारे लग रहे थे बोमाए का मतलब वहां की जबान में अली उसे मार दो अली किल हम ये नारे और फिर करीब जब ये आए हैं जोर्ज फॉर्मेंट तो अली ने पहला जिसे कहते हैं वर्बल बान जिसे कहते हैं उन्होंने चलाया कि तुम मेरे बारे में बच्पन से सुन रहे हो इस समय साक्षात मैं तुम्हारे सामने खाड़ा हुआ हूँ पहले मुझे सेल्यूट करो अच्छा ये वो कह रहे हैं जोर्ज फॉर्मेंट से और तमाम जो दर्शक बेटे उनके नहीं समझ में आ रहा कि अली क्या बात कर रहे हैं वरारा इंच उनके कान से बारा इंच की दूरी पाड़ा जाकर अली उनके कान में सोड़ूर से बोलने हैं कि सेल्यूट मी और फिर जैसे ही फिर जब रैफरी सब शुरू में वो आपचारिक ताएं होती हैं तो रैफरी ने वांड किया कि तुम क्या बात कर रहे हो बीच में बात रोग तूँ और ये भी कहा कि देखिए भाई नियम है कि आप किड्नी पर नहीं मारेंगे और पेट के निशले हिस्से में अप लेगा मतलब इस तरह की बातें वहां पर हो रही हैं और फिर बोले कि आज ये अफरी की दर्शक देखेंगे कि किस तरह मैं तुमारी लुगदी बनाता हूं और सिर्फ अली बोल रहे हैं और वो सिर्फ सुन रहे हैं और फिर अली ने जिसे कहते हैं कि पहला पंच जैसे ही घंटी बटी बिलकुल फोर मैन के सिर के बीचो बीच लगाया और थोड़ी देर में जो फोर मैन मजाक नहीं था वो भी वाल्ड चैंपियन थे उन्होंने अली को कॉर्णर किया और बिलकुल जिसे कहते हैं रिंग के कौने में ले गया और रिंग के कौने पर जो रसे लगे हो सूपर गिर जाते थे और अपने ऑपोनेंट को पूरा चांस देते थे कि उनको मुक्के मारे और वो उनसे बचने की कोशिश करते थे और उनकी टैक्स दिस थी कि इस बीच उसको पूरी तरह से ठका दें तो यह रो पे डोप थी तो जैसे ही अली को उन्होंने गिराया फोर इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं लेकिन अली बॉक्स भी कर रहे हैं और उस से बात भी कर रहा है फोरमेंट से अली कहते कि तुम्हारे पास है क्या अब knowing that you think kindergarten में के बच्चों पर मुक्च बरसाते है अब मुझ पर मारके दिखाओ तो पता चले और आधा रांड पुरा हो इस तरह है कि वोल्ड चैंपियन हो तो असिस्टंट कोज जो उनके बुन्नी ब्राउन थे उन्होंने वो पीछे से चला रहे हैं डांस चैंपियन डांस और अधर डंडी कह रहे है कि get away from the ropes लेकिन अली का रोफ से हटने का कोई इरादा नहीं था और बिलकुल लगातार इसके मुक्कों की वज़े से मेरी बोल्टी बंद हो गए तो इस तरह से वो था और वहां पर नॉर्मन मेलर बहुत बड़े जो साहितिकार थे जो बॉक्सिंग उनका पैशन है अब का नोट किया कि लेकि अली स्टरीट राइट मार रहे हैं बाकसिंग में यह बहुत डेंजरिस पंच और मुशा़ियर पंच और मुशाहिय पुच्छा आध इसलिए कि यह ज्ली पहुचता है और जॉर्ज फोर्मेन गिरना शुरू है और लोगों ने देखा कि स्लो मोशन में जॉर्ज फोर्मेन बिलकुल रिंग पर गिरे हैं और अली ने अपने हाथ उपर उठा दिया है तो ये दूसरी बार वर्ल्ड चैंपियन बने हैं महमद अली जायर के राजधानी कि इन्शासा में और उसमें बाद में अली ने अपनी आपका था दे ग्रेटिस में बड़ा अच्छा इसका वर्णन किया है कि मैं उसके इतने नस्दीक था मैंने उसको इतनी जोर से पकड़ा हुआ था कि मैं फॉर्मेन के दिल की धड़कने सुन पा रहा था और वो उन धड़कनों में देवधान हो रहा था बहुत रुक रुक के सांस आ रही थी और तभी मुझे लगा कि मेरे मुक्खे असर कर रहे हैं और वो जो लास्ट मुक्खा उन्होंने मारा है नॉर्मन मेलर बताते हैं कि वो मुक्का इतनी सोर से पड़ा है फॉर्मेन के क्यों 90 डिग्री में उनका सिर घूम गया है मतलब यहां से घूम कर पीछे की तरफ चला गया इतनी पावर थी उस पंच में मुहमद अली ऐसा बोलते थे कि मैं तुमको इतने मिनिट में इतने सेकेंड में हरा दूंगा और इग्जाक्ली उसी मिनिट में उतनी सेकेंड में अच्छा अली के बड़बोले परन का दो अधारन आपको देंगे जब वो फॉर्मेंट से लड़ने गए तो प्रेस कॉन्फरेंस थी ओले कि मैं इतना तेज हूँ कि अगर तूफान भी आ जाए और मैं वाक कर रहा हूँ तो पानी की एक बून भी मेरे ऊपर नहीं पड़ेगी मैं इतना तेज वाक करूँगा दूसरा सुनिये इसका तो एक पोस्टर भी हमने लगा रखा था अपने बच्पन में जिसमें अली का एक कोट था येस्टेड़े यानि कल मैंने अपने होटल के कमरे की लाइट आफ लाइट का स्विच आफ किया और इससे पहले की लाइट आफ होती मैं अपने विस्तर पे अपनातर शायद सबसे ज़्यादा पहचाने जाने वाले शक्स थे दुनिया में उस समय के तो पोस्ट रोटायर्मेंट क्या वही बुली मौमर एली थे इसका बहुत अली के स्वास्त पर बहुत बड़ा असर पड़ा इन मुक्कों का कहा जाता है कि पूरे करियर में अरी को करीब डेर लाक पंचिस पड़े उनके सिर के ओपर पूरे करियर में मतलब एक कंप्यूटर से एक बार गिना गया एक कल्प सोचा गया कि कितना मार खाए हैं उसकी वज़े से अली को पारकिंसन डिजीज हो गई और उनके हाथ कांपने लगी स्पीच पर उनका कंट्रोल जा आता रहा और आखरी समय में उन्होंने लोगों से बात करनी बंद कर दी लेकिन 1996 में जो अटलांटा ओलम्पिक हुआ था उसमें अली को ओनर दिया गया ओलम्पिक फ्लेम जलाने का पूरी दुनिया ने देखा कि अली किस तरह से तबियत खराब होने के बावजूद अली न अवगष से उसके बावज़ किस तरह भू कि अली कि बावज़ कि अली कि और शयूदी कुछ गया लेकि मुझके